नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती फेज टू के लिए हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं। पूरे कंप्लीट 150 प्रश्न जैसे कि आपका सेट आना है। इससे पहले सेट नंबर पांचवा देखा था, यदि नहीं देखा हो साइड में बटन पिछला वाला वीडियो मिल जाएगा, अलग से प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। आज हम देखेंगे सेट नंबर छः, शिक्षक नियुक्ति 2.0, आप साइड में ऊपर लिखा देख भी पाएंगे। और यहाँ पर जो हम प्रश्न आपको कराएंगे वो सबसे पहले भाषा अहर्ता एक से तीस, फिर आपका इकतीस से लेकर के सत्तर तक सामान्य अध्ययन वाला पोर्शन जो कि स्टार्टिंग के सत्तर प्रश्न सभी के लिए कॉमन है, फिर सामाजिक विज्ञान के प्रश्न जो कि आपका सामाजिक विज्ञान जिन्होंने विषय लिया है उनके लिए है। स्टार्ट करते हैं भाषा अहर्ता जो है वो प्रश्नों से, इंग्लिश और हिंदी। तो पैसेज आपका है, once there was a hungry dog searching for food, he came across a bone and decided to, इस तरीके से दे रखा है, मतलब कहानी बेस्ड है। अब यहाँ पर पहला प्रश्न क्या है, what was the story about, किस पर बेस्ड है ये स्टोरी? तो a dog and its reflection पर बेस्ड आपका है, बी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। Why did the dog bark at his reflection according to the passage? Answer यहाँ पर हो जाएगा mistaking it for another dog with a larger bone. आपको ध्यान होगा कि एक कहानी अपने बचपन में पढ़ी होगी कि एक बार जाता है कुत्ता, वो देखता है अपनी शकल, वो कुएं में पानी भरा होता है उसमें, और वो सोचता है कि कोई दूसरा है, तो भौंकता है, तो उससे वो जो हड्डी होती है वो छूट जाती है, उसी पर बेस्ड कहानी है। What lesson did the hungry dog learn from the story? तो क्या सीखता है वो उस स्टोरी से? Greed can lead to loss, मतलब जो लाल लालचपना होता है ना, वो आपका नुकसान ही उल्टा कराता है, उससे आपको कुछ मिलता नहीं है। What do you call a person who is skilled many different kinds of work? क्या कहते हैं जो अलग-अलग हर क्षेत्र में आप देखते हैं अपने आप महारत हासिल करके रखा है, तो उसे वर्सेटाइल कहते हैं। एक्टर के संदर्भ में बोलते हैं ना कि ये वर्सेटाइल एक्टर है, बस वहीं से आप याद रख सकते हैं। Choose the word that does not belong to the animal kingdom. Answer यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, तो आपका ओक यहाँ पर जो देख रहे हैं ये आपका सही होगा, जो एनिमल किंगडम में नहीं आता है। If today is the last day of the week, what day will it be tomorrow? यहाँ पर आपका मंडे जो है वो आपका सही हो जाएगा। ये तो आपको रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है, नॉर्मल कर सकते हैं। After which season does spring arrive? तो यहाँ पर आपका विंटर में आता है स्प्रिंग, ये आपका सही हो जाएगा। Which of the following is similar to the word dreaded, आपसे पूछा गया है। आंसर यहाँ पर आपका फियर्ड जो है वो सही हो जाएगा। ड्रीडेड आप कह सकते हैं जिसका किसी प्रकार से आप डर होता है, वो इसके अंतर्गत जो है आपका आता है। अब यहाँ से आपके हिंदी के प्रश्न होंगे नौ से लेकर के तीस तक। मुख्य अर्थ के बाधित होने पर रूढ़-, रूढ़ी अथवा प्रयोजन के कारण जिस प्रकार क्रिया शक्ति मुख्य अर्थ से संबंध स्थापित रखने वाला एक अन्य अर्थ लक्षिता हो, उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम किस नाम से जानते हैं? उसे हम लक्षण के नाम से जो है वो जानते हैं। लक्षण शब्द आप कहेंगे शक्ति का एक प्रकार होता है जिसमें काव्य में रस का संचार किया जाता है।
नाक कट जाना मुहावरा क्या होता है? आपको पता है, प्रतिष्ठा नष्ट होना, आपका आंसर बी वाला जो है वो सही हो जाएगा। वीडियो सभी लोग लाइक भी करते रहिएगा, जो लोग भी वीडियो से जुड़ते जा रहे हैं। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। मुंह उतरना मुहावरे का सही अर्थ जो है वो क्या होता है? मुंह उतरना का मतलब होता है उदास होना। कहते हैं ना कि भैया उनका मुंह उतर गया किसी बात को लेकर के। जो किए गए उपकारों को मानता है उसके लिए एक शब्द क्या होता है? तो दो शब्द होते हैं, एक कृतज्ञ कृतज्ञ होता है और एक कृतज्ञ होता है। तो जो ना वर्ड जिसमें आता है ना वो नहीं मानता है, और यहाँ पर कृतज्ञ होगा जो उपकारों को मानता है। बस इतना से याद रख सकते हैं। जिसकी उपमा ना किया जाए उसके लिए एक शब्द क्या होता है? तो अनुपम शब्द होता है। पहला वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में ऐसी हिंदी का प्रयोग कीजिए जो बोलचाल की भाषा हो, तो उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो आप कहेंगे परीक्षाएं पास हैं, या ऐसी हिंदी का यूज जो है यहाँ पर, यहाँ परीक्षाएं दूर लिखा है, ये भविष्य में है तो परीक्षाएं पास है, बोलचाल की भाषा में जो है वो यूज़ किया जाता है सबसे ज़्यादा। बरसात में सरिताओं में बाढ़ आ जाती है, इसमें आपसे पूछा गया है कि कौन से यहाँ पर जो है वो यूज़ होता है आम बोलचाल की भाषा में। तो यहाँ पर उपयुक्त में एक से अधिक आपका विकल्प जो है वो सही हो जाएगा। ए बी दोनों ऐसे विकल्प हैं कि बरसात में नदियों में बाढ़ आ जाती है, ये भी यूज़ होता है। बरसात में पहाड़ों पर भी बाढ़ आ जाती है, ये भी यूज़ होता है, पर पूरी सृष्टि में भी ये बिल्कुल नहीं यूज़ होता है। माइल शब्द किस भाषा का है? सही विकल्प आपको सेलेक्ट करना है, तो अंग्रेजी भाषा का है माइल आपका पहला वाला ऑप्शन। सौगात किस भाषा का शब्द है? सौगात आपका तुर्की भाषा का शब्द है, बी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इनमें से कौन एक रूढ़ शब्द है? रूढ़ शब्द आपका यहाँ पर नाक हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन, क्योंकि टुकड़े नहीं किए जा सकते सार्थक टुकड़े। भरपेट में कौन सा उपसर्ग का यूज हुआ है? तो भरपेट में भर उपसर्ग यूज हुआ है, पहला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला आपका है ससुराल में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? तो ससुराल में आपका पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आल प्रत्यय, ससुराल, ये आपका सही हो जाएगा। इनमें से देवता का पर्यायवाची शब्द जो है कौन सा है? तो सुर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देवता का पर्यायवाची सुर है। अनुराग का विलोम शब्द पूछा गया है, तो अनुराग का विराग जो है वो विलोम शब्द होता है। अशुद्ध वाक्य को यहाँ पर शुद्ध करना है कि तब शायद यह काम जरूर हो जाएगा। शुद्ध क्या होगा कि तब यह काम जरूर हो जाएगा, तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन जो देख रहे हैं शायद हट जाएगा, क्योंकि वैसे ही संभावना व्यक्त की जा रही है। प्रधानाध्यापक लड़के चुनेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रधानाध्यापक लड़कों का चुनाव करेंगे, ये आपका सही हो जाएगा। कोशिश ये कीजिएगा कि खुद यहाँ आंसर बताने से पहले खुद भी वीडियो को रोक करके भी ट्राई कर सकते हैं।
अगला है इसमें से कौन सा मिश्र वाक्य है। यहाँ पर देखेंगे कीवर्ड लगा है, यहाँ पर देखेंगे जो वर्ड लगा है। बिजली चमकता है तो बिल्कुल ही नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर सीधे सीधे बिजली चमकता में सरल वाक्य आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर उसने कहा कि मैं निर्दोष हूँ या उसने उस पुस्तकालय को खरीदा जो उसके मित्र का था, तो यही वाला आपका है मिश्र वाक्य। एक वाक्य के अलावा एक अंग, मतलब उसका एक उपवाक्य के तौर पर भी आपको देखने को मिल रहा है। और जो पहला कह रहा है उसने कहा कि मैं निर्दोष हूँ, ये भी मिश्र वाक्य ही है क्योंकि एक इस पर आश्रित है, तो बिल्कुल ये दोनों आपका सही होगा। इनमें से एक से अधिक के साथ हम यहाँ पर जाएंगे। इनमें से कौन सा द्वंद्व समास है? द्वंद्व समास कौन सा है? पसेरी आपका जो है वो द्वंद्व समास है। संख्यावाची और द्रव्यमान से संबंधित, बस कहते हैं ना एक पसेरी इस चीज को तौल लो, तो वो संख्यावाचक ही तो होता है। इनमें से कौन सकर्मक क्रिया है? सकर्मक क्रिया आपकी इनमें से हो जाएगी, इनमें से एक से अधिक। पहली वाली भी है कि वो अपना सिर खुजलाता है, दूसरा वाला भी है मैं घड़ी भर भरता हूँ, तो आंसर यहाँ पर इनमें से एक से अधिक हो जाएगा। इनमें से कौन गुणात्मक गुणवाचक विशेषण है? गुणवाचक विशेषण कौन सा है? तो इनमें से एक से अधिक आपका हो जाएगा। ए वाला जो काला है ये भी आपका, बी वाला जो उजला है ये भी आपका गुणवाचक विशेषण है। इनमें से कौन व्यक्तिवाचक संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सा है? श्याम है, मोहन है, गाय, एक से अधिक यहाँ पर भी आपका जो है वो सही हो जाएगा। श्याम और मोहन तो है ही आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा। अगला देखते हैं तीस प्रश्न, लास्ट इंग्लिश का, लास्ट हिंदी का होगा। इनमें से कौन अशुद्ध शब्द है? तो अशुद्ध शब्द आपका यहाँ पर भी इनमें से एक से अधिक है। काशीवासी, हिंदी फिल्म, मातृभक्ति, इस तरीके से आपका लिखा हुआ है, तो ये आपका इनमें से एक से अधिक हो जाएगा। ये आपके दिए जो हैं वो विशेष और विशेषण करके दिए गए हैं और इनके बीच आपका जो योजक चिन्ह है इसका यूज नहीं होता है, तो इसमें तो सब में लगा दिया गया है, तो कुल मिलाकर के सारे ही आपके यहाँ पर अशुद्ध हो जाएंगे। अब यहाँ से आपका सामान्य अध्ययन का पोर्शन स्टार्ट होगा, जिसमें आपके आठ प्रश्न इसमें आपके दिए गए हैं मैथ के। उसके बाद के जो प्रश्न दिए गए हैं वो आपके फिर जीके जीएस के। तो मैथ के प्रश्न के डायरेक्ट आंसर बता दे रहे हैं हम। अमित किसी कार्य को, इसका आंसर पंद्रह दिन आएगा। दूध और पानी का आंसर यहाँ पर ढाई लीटर आएगा। दो वर्ष पहले एक शहर की जो जनसंख्या है इसका आंसर आपका पाँच लाख छियालीस हजार आएगा। दो वर्ष में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, इसका आंसर जो है वो पचास हजार जो है वो आएगा। एक कार्यालय में अड़सठ परसेंट जो कर्मचारी हैं इसका आंसर जो है वो चार सौ आएगा। अगला आपका प्रश्न है टू एक्स की पावर माइनस एक बटे दो करके, इसका आंसर आपका चार आएगा। इसके बाद अगला प्रश्न दो रेलगाड़ियों की चाल पर आधारित, इसका आंसर अठहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आपका आएगा।
अगला है संजीत और रंजीत की मासिक आय का अनुपात, इसका आंसर जो है वो चौबीस हज़ार आपको देखने को मिलेगा। तो इतने क्वेश्चन टोटल मैथ के जो है इसमें आए हैं। मैथ का मैंने स्टार्टिंग बताया कि आप इनमें से जितने भी क्वेश्चन के आंसर मैंने इसीलिए बताए, चाहे तो हम डायरेक्ट स्किप कर सकते थे, स्किप इसलिए हमने नहीं किया क्योंकि आप मैथ के क्वेश्चन स्वयं से लगाइएगा ताकि आप खुद से करेंगे तो समझ में आएगा कौन सा नहीं कर पा रहे हैं। और अगर इनमें से कोई क्वेश्चन पूछना हो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। बढ़ते हैं उनतालीस प्रश्न की तरफ। रेनिन जो है आपका क्या होता है? एक हार्मोन है, एक एंजाइम है, तो आप कहेंगे हार्मोन और एंजाइम दोनों आपका जो है यहाँ पर होता है। शिशुओं में उत्पन्न होने वाला एंजाइम होता है, दूध को जमने में मदद करता है। किडनी द्वारा भी रेनिन आपका स्रावित होता है हार्मोन, तो रेनिन एक हार्मोन भी है, एंजाइम भी है। किसमें आयोडीन जो है आपका प्राप्त किया जाता है? तो भूरा शैवाल जो आप पहला ऑप्शन देख रहे हैं ये आपका सही हो जाएगा। इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है आपसे पूछा गया है। तो thiamine, beri beri, vitamin A वर्णांधता जो लिखा गया है, वर्णांधता आपका एक वंशागत आपका रोग होता है, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, वो अलग होता है, कलर ब्लाइंडनेस अलग होता है, तो ये दोनों में डिफरेंस होता है। इसमें जो कलर ब्लाइंडनेस होता है ना, इसमें लाल या हरा रंग की पहचान करना कठिन हो जाता है। प्रोटीन पाचन का पहला प्रथम स्थान जो है इनमें से कौन सा है? तो आमाशय आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। बाकी छोटी आंत में जो इरेप्सिन एंजाइम है वो प्रोटीन का पाचन करता है, वो भी करता है मतलब, और आमाशय तो पहले स्थान के रूप में पूछा गया है। अगला है आपका इनमें से कौन सा हार्मोन है जो कि स्टेरॉइड है? तो एस्ट्रोजन आपका यहाँ पर जो बी ऑप्शन देख रहे हैं ये एक स्टेरॉइड हार्मोन है। रिलैक्सिन आपका ये आपका, और थायरॉक्सिन ये आपका, और एक इंसुलिन भी होता है, वो प्रोटीन हार्मोन के रूप में जो है ये तीनों जाने जाते हैं, ये स्टेरॉइड में आ जाएगा। अंतःस्रावी ग्रंथि का उदाहरण कौन सा है? पिछले वाले में बताया था भैया कि पीनियल ग्रंथि याद रखिएगा, अब देखिए आ भी गया। तो पीनियल ग्रंथि आपका यहाँ पर किस में आ जाएगा? अंतःस्रावी ग्रंथि में। और बहिःस्रावी अंतःस्रावी में अंतर भी बता चुके हैं। अच्छा, पीनियल ग्रंथि होती कहाँ है? तो मस्तिष्क में होती है। और मेलाटोनिन हार्मोन जो होता है, जो नींद या जागना, इसका उत्पादन करने का काम करती है। मेलाटोनिन हार्मोन बताया था ना कि सोने के लिए मजबूर करती है। और लार ग्रंथि जो होती है वो बहिःस्रावी ग्रंथि होती है, लार का उत्पादन करती हैं। अगला आपका है कि अश्रु गैस जो होता है, टीयर गैस जो होता है, उसमें प्रयोग होता है। Chlorine, ammonia, hydrogen carbide. Answer की बात करते हैं तो आंसर यहाँ पर अमोनिया जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला, अश्रु गैस। इनमें से सबसे भारी धातु कौन सी है? तो यूरेनियम आपका सबसे भारी धातु है। परमाणु क्रमांक यूरेनियम का 92 होता है और परमाणु भार होता है दो सौ अड़तीस दशमलव जीरो तीन।
अगला आपका है न्यूजीलैंड का नया प्रधानमंत्री किसे जो है वो चुना गया? तो क्रिस्टोफर लक्सन जो नाम यहाँ पर देख रहे हैं ये आपका सही हो जाएगा। क्वांटम समर्थित हरित हाइड्रोजन उत्पादन प्रौद्योगिकी का विकास इनमें से किसने किया? तो आईआईटी बीएचयू के द्वारा जो है ये किया गया था। भारत के बाहर डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का अनावरण कहाँ हुआ? तो ये अनावरण आपका यूएसए के अंदर जो है वो देखने को मिला। यूएस यूएसए के अंतर्गत मैरीलैंड नामक शहर था। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन पहली बार जो है वो कहाँ हुआ? तो ये आपका गोवा के अंतर्गत जो है वो हुआ। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसमें इस चीज़ को भी याद रख सकते हैं कि 26 अक्टूबर 2023 को जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे ना, उनके द्वारा गोवा के अंतर्गत आपका फतोर्दा नामक स्थान था, जहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो स्टेडियम था उसमें सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आधिकारिक जो शुभारंभ है वो जो है वो किया गया था। इसका आदर्श वाक्य था गेट सेट गोवा करके। तो अगर पूछ लिया जाए आदर्श वाक्य तो याद रख सकते हैं। अगला है बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष। बढ़िया क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन हमारे अब तक कंप्लीट हो चुके हैं। जितने भी लोग एटलीस्ट वीडियो देख रहे हैं, लाइक सभी लोग अवश्य करते रहिएगा, आपके लिए मेहनत की जा रही है तो आप सभी का लाइक तो एटलीस्ट बनता ही है, और शेयर कर सकते हैं तो शेयर भी करते रहिएगा ताकि और लोगों के साथ वीडियो जो है वो पहुंचता रहे। तो बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष किसे बनाया गया? करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है और बिहार से रिलेटेड है, इसीलिए मैंने यहाँ गोला बनाया कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अनंत मनोहर बदर आपका सही हो जाएगा। हाल ही में किसने रबी महाअभियान 2023 की शुरुआत जो है वो की? ये भी क्वेश्चन बिहार से रिलेटेड है, नीतीश कुमार आपका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय जलमार्गों में से कौन यहाँ पर है जो कि सुमेलित है? नेशनल आंसर तो देखिए इनमें से एक से अधिक हो जाएगा। तो यहाँ पर एन डब्ल्यू वन प्रयागराज से हल्दिया जो दिया गया है ये आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। नदी का मार्ग अगर देखेंगे तो गंगा, भागीरथी, हुगली नदी आपको देखने को मिलता है। लंबाई इसकी 1620 आपको देखने को मिलती है। अच्छा, ये यहाँ पर प्रश्न में पूछा क्या गया था? सुमेलित है, तो पहला सही सुमेलित है। दूसरा एन डब्ल्यू टू सदिया धुबरी, ये भी आपका जो है वो सही है। और एन डब्ल्यू थ्री जो लिखा हुआ है कोट्टापुरम से कोल्लाम, ये भी आपका सही है। तो सभी सही हैं। अगला आपका है बाबा बुदन की पहाड़ी कौन से राज्य में जो है आपका स्थित है? महाराष्ट्र में है या छत्तीसगढ़ में है या फिर कर्नाटक में है? तो कहाँ पड़ती है आपकी? कर्नाटक के अंतर्गत ये पहाड़ियाँ पड़ती हैं। आंसर आपका कर्नाटक जो है वो सही हो जाएगा। दक्कन का पठार कहाँ है? महाराष्ट्र में पड़ता है। अगला है निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए, बराक, लोहित, सुबनसिरी करके दिया गया है। पूछा गया है कि कौन सी नदी है जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश से होकर के जो है वो बहती है। अब अरुणाचल प्रदेश से होकर के आपका लोहित भी बहती है और सुबनसिरी जो आप देख रहे हैं ये भी बहती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा और तीसरा दोनों।
निम्नलिखित पर्वत चोटियों का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम आपसे पूछा गया है। पूर्व से पश्चिम में देखेंगे तो सबसे पहले पड़ता है कंचनजंगा, उसके बाद मकालू, उसके बाद एवरेस्ट, उसके बाद अन्नपूर्णा। तो इस प्रकार से आपका आंसर यहाँ पर सही क्रम हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन। अगला है ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो कब हुई थी? ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत आपका 1970 में आपको देखने को मिली थी, ये सही हो जाएगा। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो ये दुग्ध क्रांति से जो है वो संबंधित है। और इसके जनक कौन थे? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन थे। 90 ईस्ट रिज कहाँ पर जो है वो स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? ये आपका हिंद महासागर जो आप देख रहे हैं, ये आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। लंबाई कितनी है इसकी? 5000 किलोमीटर है। औसत चौड़ाई इसकी लगभग 200 किलोमीटर है। खोज कब हुई थी? तो 1962 में हुई थी। इनमें से कौन सा देश है कैस्पियन सागर से सीमा जो है वो नहीं बनाता है? तो आपका आंसर यहाँ पर इराक जो देख रहे हैं, ये आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला इनमें से कौन सा एक लैगून झील नहीं है? तो लैगून झील आपका पेरियार जो आप देख रहे हैं, जो कि आपका कृत्रिम झील है, ये लैगून जो है वो नहीं है। पेरियार नदी पर बना बांध जो है उसके कारण ये झील आपकी अस्तित्व में आपकी आई है। बाकी पुलिकट झील आप जानते हैं, पूछी जाती है। पुलिकट झील आपका भारत के आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य जो है उनकी सीमा पर स्थित आपकी झील है। चिल्का झील भी पूछी जाती है, उड़ीसा में स्थित है, भारत की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी समुद्री झील के रूप में। इनमें से किस अधिनियम के द्वारा केंद्रीय बजट जो है उसको राज्य बजट से अलग किया गया था? तो आंसर यहाँ पर भारत शासन अधिनियम 1919 सही हो जाएगा। वायसराय चेम्सफोर्ड के टाइम में जो है ये आया था। इसके द्वारा पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य के बजट से अलग कर दिया गया था। राज्य पुनर्गठन से संबंधित जेवीपी समिति ने कब अपनी सिफारिश सरकार के समक्ष जो है वो पेश की थी? उन्नीस सौ उनचास आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। राज्य पुनर्गठन के लिए जेवीपी समिति जो है वो, इसको कहते हैं जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया समिति। गठन कब हुआ था? 1948 के अंतर्गत कि उनचास में? तो आप कहेंगे गठन अगर पूछेगा तो 1948 है, पर उन्नीस सौ उनचास में ये सरकार को सौंपा गया था रिपोर्ट, तो आंसर यहाँ पर उन्नीस सौ उनचास हो जाएगा। भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत प्रस्तावित प्रणाली इनमें से कौन सी थी? अखिल भारतीय संघ आपका जो है वो सही हो जाएगा। Guilty man of India's partition पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो राम मनोहर लोहिया जो है इनके द्वारा लिखी गई है। अगला है कांग्रेस के किस स्थान पर हुए अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले का विपक्ष को विपक्ष की नेता की उपाधि जो है वो दी गई थी? तो बनारस आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। गांधी जी के द्वारा रोलेट एक्ट के विरोध में कब पूरे देश में हड़ताल का आयोजन किया गया था? तो ये आयोजन आपका 6 अप्रैल 1919 को जो है वो किया गया था।
तो रोलेट एक्ट आपका हुआ था 19 मार्च को, परंतु आवाहन जो हुआ था वो 6 अप्रैल को। नहीं, आप कहेंगे कि जो 19 मार्च था वहां पर आपका विरोध किया गया था। महात्मा गांधी ने रोलेट एक्ट 19 मार्च 1919 को विरोध किया था और 6 अप्रैल जो 1919 है इसको पूरे देश में हड़ताल का आह्वान किया गया था। तो ये दोनों में अंतर है तारीख में। और ये भी आप याद रख सकते हैं कि महात्मा गांधी जी द्वारा पहला राष्ट्रव्यापी जन आंदोलन के रूप में भी इसको जो है वो जाना जाता है। बाकी आपका महात्मा गांधी जी का पहला सत्याग्रह पूछेगा तो मत इसको टिक करना है, तो आपका 1917 में जो बिहार के चंपारण जिले से हुआ था वो। अगला है, भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र किसने कहा था? तो किसके द्वारा कहा गया था? जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कहा गया था। और इसी को ही दासता का आज्ञा पत्र जो है वो भी अधिनियम कहते हुए मतलब इसकी आलोचना जो है वो हुई थी। बिहार में लोटा विद्रोह, शायद यही क्वेश्चन था, हमने शायद पिछले वाले वीडियो में पूछा था। तो छपरा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, आंसर की बात करते हैं। आंसर यहाँ पर मुजफ्फरपुर जो है वो सही हो जाएगा। तो थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, बिहार में लोटा विद्रोह है, समय भी याद रख सकते हैं, मुजफ्फरपुर में जो है ये हुआ था। जेल के जो कैदी हैं उन्होंने पीतल के लोटा के स्थान पर मिट्टी का लोटा दिया जाने का विरोध जो है वो किया था। अगला इनमें से ऋग्वेद काल के किस नदी को हिरण्यनी जो जो है वो कहा जाता है? तो किसे कहा गया है? तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सिंधु नदी, बी वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। भगवान महावीर का पहला अनुयायी अनुयायी जो है इनमें से कौन सा था? तो जमाली आप जानते हैं। महावीर स्वामी जानते हैं, जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थंकर। जन्म इनका 540 ईसा पूर्व में। कहाँ हुआ था? कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ज्ञात्रक कुल के सरदार थे। माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। महावीर जो है उनके पहले अनुयायी उनके दामाद जामिल या जमाली आप कह सकते हैं हुए थे। तो यही चीज प्रश्न में पूछी। और अपना पहला उपदेश प्राकृत भाषा में दिया था, अर्धमागधी भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमारे सामान्य अध्ययन के प्रश्न सभी समाप्त हुए। अब बढ़ते हैं हम हमारे सामाजिक विज्ञान के प्रश्नों की तरफ। यहाँ से आपके जो प्रश्न है 71 से 150 तक आप सामाजिक विज्ञान के चलेंगे। इसमें देखेंगे तो जीके जीएस के भी क्वेश्चन कवर हो जाते हैं और सामाजिक विज्ञान के तो ही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो सोशल साइंस वाले हैं उनके साथ शेयर करते रहिएगा और जो बाद में वीडियो से जुड़े हैं लाइक करते रहिएगा अगर वीडियो अच्छा लगे। चीनी यात्री संयुगन ने भारत यात्रा जो है वो कब की थी? तो 515 से 520 ईस्वी में की थी। कलिंग नरेश खारवेल का संबंध जो है इनमें से किससे है? तो चेदी वंश से है, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक इनमें से कौन सा? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। कुमार गुप्त, अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा।
महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर जो है वो दिया था? तो सारनाथ में दिया था, बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। एतमाउद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो ये नूरजहां के द्वारा जो है वो बनवाया गया था। मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ जो है वो क्या होता था? बटाई का मतलब होता था कि लगान निर्धारण का तरीका। अभी भी देखते हैं कृषि भूमि पर बटाई वगैरह जो बाटी जो भूमि होती है अगर किसी और को दे देते हैं आप खेती करने के लिए तो उसको बटाई का रूप दिया जाता है। अगला है आपका देवबंद के उस विद्वान का नाम क्या है जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका जो है वो निभाई थी? तो कौन सा हो जाएगा? पहला अबुल कलाम आजाद। अगला है शारदा मणि इनमें से जो है वो कौन थे? तो शारदा मणि कौन थे? रामकृष्ण परमहंस जो है इनकी पत्नी का नाम था शारदा मणि। अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल करने का निर्णय जो है वो लिया गया था? तो दिसंबर 1856 आपका जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। और मेन कारण भी था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, जिसको तात्कालिक करण भी जो है वो कहते हैं। बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो 1920 में जो है ये हुई थी। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो शिशिर कुमार घोष ने जो है ये की थी। किसने कहा था कि कांग्रेस जो आंदोलन है वो ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? तो किसके द्वारा कहा गया था? ये आपका कहा गया था सर सैयद अहमद खां के द्वारा। बी वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। इनमें से बिहार के किस नेता ने हममोल्ड कमीशन के समक्ष रांची में प्रस्तुत होकर दलितों के लिए मताधिकार की मांग जो है वो रखी थी? तो किसके द्वारा रखी गई थी? ये रखी गई थी बाबू जगजीवन राम। बी वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पटना के साथ शहीद कहे जाने वाले व्यक्तियों में से कौन बीएन कॉलेज का विद्यार्थी जो है वो था? तो कौन था इनमें से? आप कहेंगे जगपति कुमार, ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला आपका है इंग्लैंड में लॉर्ड्स के सदन में भारतीय स्वतंत्रता विधेयक कब पारित हुआ था? तो ये कब पारित हुआ था? 16 जुलाई 1947 को जो है वो पारित हुआ था। सेंट हेलेना द्वीप पर नेपोलियन को निर्वासित कब किया गया था? तो कब किया गया था? समय था इसका 1821 में। सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बोस्टन चाय पार्टी इनमें से किस देश की स्वतंत्रता संग्राम का तात्कालिक कारण था? ये पढ़ा होगा आपने, बहुत फेमस है आपका ये पूरी घटना। तो अमेरिका आपका यहाँ पर जो है वो सही होगा। 1773 को बोस्टन जो चाय पार्टी स्वतंत्रता संग्राम का तात्कालिक कारण था और 1783 जो था उसमें पेरिस की संधि के द्वारा अमेरिकी जो स्वतंत्रता संग्राम है उसकी समाप्ति हो गई थी।
अगला है आपका दूसरे विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन? तो आप कहेंगे विंस्टन चर्चिल, क्योंकि ये बता चुके हैं हम आपको इससे पहले वाले प्रैक्टिस सेट में। अगला आपका है 1861 ईस्वी में प्रसा के राजा ने अपनी प्रधानमंत्री किसे जो है वो नियुक्त किया था? तो ये आपका बिस्मार्क को नियुक्त किया था, बी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाद में इन्होंने बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण के लिए भी तो प्रयास किए थे। इनमें से किस संधि के उपरांत राजसंघ का जन्म जो है वो माना जाता है? तो आंसर यहाँ पर वर्साय की संधि जो है आपका सही हो जाएगा। बाकी वर्साय सम्मेलन जो था 1919 में, उसमें वर्साय की संधि के द्वारा अनुमोदित किया गया था राष्ट्र संघ को, वो भी याद रख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ने का काम करता है? तो बास्पोरस जल डमरू मध्य जो आप देख रहे हैं ये काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? तो भूमध्य सागर में पड़ता है। और विश्व की एक प्रमुख जल संधि यूरोप को एशिया से अलग करती है। बाकी मरमरा सागर तुर्की का है, ये भी आप याद रख सकते हैं, लगभग 200 किलोमीटर आपका लंबा है। अगला है आपका समुद्र का स्थल की ओर बढ़ना कौन सा जो है वो संचरण है? तो ये आपका ऋणात्मक संचरण के रूप में जाना जाता है। दो समानांतर भ्रंशों के बीच धसे हुए भाग को जो है वो क्या कहते हैं? तो इसको हम भ्रंश घाटी के नाम से जो है वो जानते हैं। दो भ्रंश रेखाओं के बीच की जो चट्टानी है वो स्तंभ नीचे की ओर अगर धंस जाती है तो उसको हम भ्रंश कहते हैं। नर्मदा जैसे घाटी है वो भ्रंश घाटी का उदाहरण है। अगला आपका है सिल क्या होता है? सिल आपका होता है कठोर हुए मैग्मा द्वारा निर्मित समानांतर चादर। बाकी मैग्मा जानते हैं कि जमने से पृथ्वी पर जो चट्टाने हैं, आग्नेय चट्टाने हैं, वो निर्माण होता है। अगला है आपका कि दोमट मिट्टी किसको कहते हैं, जिसमें क्या होता है, जिसमें बालू के कणों का अनुपात अधिक होता है, मृत्तिका की मात्रा कम होती है, उसको कहते हैं दोमट मिट्टी। वायुमंडल में पाए जाने वाले धूल कणों को आर्द्रताग्राही कण कहते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जल का अवशोषण करते हैं। ये आपका यहाँ पर और एक से अधिक ऑप्शन यहाँ पर जो है वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि वायुमंडल जो है होता है उसमें पाई जाने वाले जो धूल कण धूल कण होते हैं उसको आर्द्रताग्राही कण कहते हैं। तो वो आपका प्रश्न में पूछा ही गया था। बाकी धूल जो होती है वो पृथ्वी के वायुमंडल में एरोसोल जो होता है उसका सबसे बड़ा घटक होता है। पृथ्वी की जलवायु पर महत्वपूर्ण प्रभाव भी डालता है। नमी की मात्रा जो होती है वायुमंडल में, वो वायु में नमी के एक माप का सूचक का भी काम करता है। तो लगभग ढेर सारे पॉइंट इसमें आ जाएंगे। अगला है कि पश्चिमी यूरोपीय प्रदेशों में मुख्यतः चलती हैं कैसी पवनें चलती हैं? पछुआ पवनें चलती हैं। कैस्पियन सागर का झील स्थित है तो आपका कहाँ स्थित है? कुछ यूरोप में है, कुछ आपका एशिया में है। मिस्र की नील नदी विश्व की सबसे बड़ी क्या है? तो सबसे लंबी नदी है नील नदी, और अमेज़न नदी सबसे बड़ी नदी है।
अगला आपका है जोन स्टेटा थ्योरी, इसका प्रतिपादन किस भूगोलवेत्ता के द्वारा जो है वो किया गया था? तो ये किया गया था टेलर के द्वारा। शायद ये टेलर वाला क्वेश्चन से सुना सुना है, शायद पहले आ चुका है, तो आंसर यहाँ पर टेलर सही हो जाएगा। सौ क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, बस पचास प्रश्न और रह गए हैं। टोटल डेढ़ सौ प्रश्न का सेट है। वीडियो जो भी लोग जुड़ते जा रहे हैं लाइक शेयर करते रहिएगा, और ये केवल बार बार याद दिलाते रहते हैं क्योंकि कई लोग लाइव में बाद में जुड़ते हैं उनके लिए, बाकी जो कर चुके हैं उनके लिए धन्यवाद। तो यहाँ पर सुमेलित करना है आपको, खेतड़ी, नवेली, जादूगोड़ा इस तरीके से नाम दे रखे हैं और उसके सामने आपको मिलान करना है। तो पूछा क्या गया है, केवल सुमेलित पूछा गया है। तो यहाँ पर अगर मिलान करेंगे खेतड़ी को तो तांबा वाले से मैच हो जाएगा, नवेली देखेंगे तो लिग्नाइट आपका सामने ही लिखा हुआ है, जादूगोड़ा भी लोहा से संबंधित है या नहीं है, तो बस यही आपका गलत है क्योंकि जादूगोड़ा यूरेनियम से आपका संबंधित है। ये वाला जो आपका ऑप्शन देख रहे हैं ये इससे मैच नहीं होगा, ये इससे मैच हो जाएगा। और कुंद्रेमुख जो होता है वो लोहे वाले से मैच हो जाएगा। तो वन टू थ्री फोर किस में दे रखा है, वन टू फोर थ्री करके, ये वाले बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बृहस्पति ग्रह से टकराने वाला उल्का पिंड इनमें से कौन सा था? तो सुमेकर लैम्बी नाइन जो आप देख रहे हैं ये हो जाएगा। बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? तो 1973 में हुई थी, ये तो सभी जानते हैं। और भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व? तो टोटल 53 टाइगर रिजर्व हैं उनकी संख्या। और अगर बात करते हैं छत्तीसगढ़ का जो गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है और आपका तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य, उसके संयुक्त क्षेत्र को तिरपनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। तो जो लेटेस्ट वाला है वो पता होना चाहिए। बाघ जनसंख्या, बाघ भी जनगणना हुई थी 2022 में, तो उसमें 3925 बाघ टोटल जो है वो निकले थे। अगला है निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला स्वदेशी प्रयास से बना परमाणु विद्युत केंद्र है? तो आंसर यहाँ पर कलपक्कम परमाणु विद्युत केंद्र जो है वो हो जाएगा। कहाँ पर पड़ता है ये? तमिलनाडु के अंतर्गत जो है आपका पड़ता है और मद्रास नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र के नाम से भी जाना जाता है। भूकंप की सर्वाधिक विनाशकारी जो तरंग है वो इनमें से कौन सी है? तो इसको हम क्या कहते हैं? एल तरंगे कहते हैं। आंसर यहाँ पर जो है वो सी वाला सही हो जाएगा। और पी तरंगे प्राथमिक तरंगे हो जाती हैं, एस तरंगे द्वितीयक तरंगे और एल आपकी सतही तरंगे के रूप में भी जो है वो जानते हैं। बाकी भूकंप की तीव्रता सिस्मोग्राफ से नापते हैं और रिएक्टर पैमाने के द्वारा मापी जाती है। स्वेज नहर को जो है वो कब खोला गया था? तो 1869 में जो है वो खोला गया था। बी वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। राष्ट्रीयकरण किसका कब किया गया था? तो 1956 में किया गया था। किससे किसको जोड़ती है? तो आपको ट्रिक याद है, स्व और बाद में भूला वर्ड याद रखेंगे, तो भू से आपका भूमध्य सागर और लाल से आपका लाल सागर।
सबसे पहले खाद्यान्नों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य को कौन से वर्ष जो है वो आपका शुरू किया गया था? तो कब किया गया था? 1966 में जो है ये शुरू किया गया था। सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो वो सही हो जाएगा। एमएसपी कहते हैं उसको, मैक्सिमम सेलिंग प्राइस करके। निम्नलिखित में से कौन एक एशिया और दक्षिण यूरोप के मध्य सीमा जो है वो नहीं बनाते हैं, आपसे पूछा गया है। तो स्वेज नहर जो है वो नहीं बनाते हैं, सी वाला ऑप्शन हो जाएगा। इनमें से कौन सा नगर भूमध्य रेखा के सबसे निकट है? तो भूमध्य रेखा के सबसे निकट इसमें से सिंगापुर आपका जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। वातावरण के जैविक और अजैविक घटकों की अंतःक्रिया से विकसित तंत्र को क्या कहते हैं? तो इसको हम पारिस्थितिक तंत्र के नाम से जानते हैं। मीठी क्रांति का संबंध इनमें से किससे है? तो मधुमक्खी पालन से है मीठी क्रांति। बाकी पारिस्थितिक तंत्र टांसले जो है उनके द्वारा 1935 में यूज किया गया था शब्द, उसको भी आप याद रख सकते हैं, जो ऊपर अभी क्वेश्चन आया था ना पारिस्थितिक तंत्र वाला, यहाँ पर आपका मधुमक्खी पालन सही हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय यातायात का परिवहन को श्रेष्ठ बनाने के लिए इनमें से किस योजना पर जो है वो बल दिया गया है? तो पीएम गति शक्ति योजना जो है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। इनमें से कौन एक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक नहीं है, आपसे पूछा गया है। तो एक्सिस बैंक आप जो देख रहे हैं ये आपका सही हो जाएगा। स्थापना 2007 ईस्वी में आपका यूटीआई के विभाजन के बाद जो है वो हुई थी। Global hunger index very very important question, और ऐसा ही यही वाला शायद क्वेश्चन हम करा चुके हैं, पूछा था याद नहीं, तो इसमें पूछा गया भारत का वर्तमान स्थान क्या है? तो 107 आपका यहाँ पर 2022 में विश्व के 121 कंट्री में आपको 107 नंबर पर देखने को मिला था। और 2023 में अगर बात करेंगे 2023 में अब भारत की रैंकिंग कितनी है? तो 111 है, ये 2023 में है। टोटल कितनी कंट्री? तो 125 कंट्री। यहाँ पर इनमें से कोई नहीं भी दिया गया है और पूछा वर्तमान का गया है, तो हम इनमें से कोई नहीं के साथ जाएंगे, क्योंकि हमें 2022 से नहीं लेना देना है, हमें तो 2023 का पता होना चाहिए। देश में वेतन और महंगाई, देश में वेतन और महंगाई भत्ता का निर्धारण किस आधार पर होता है? तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक बी वाला जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ये आपका जो है वो सही हो जाएगा। इसे खुदरा मूल्य सूचकांक भी जो है वो कहा जाता है, वो भी याद रख सकते हैं। अगला आपका प्रश्न है कि किस अर्थशास्त्री को आधुनिक अर्थशास्त्र का पिता कहा जाता है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है आपका। इस तरीके के क्वेश्चन जो होते हैं ना, ये एवरग्रीन क्वेश्चन होते हैं, मतलब एक बार याद कर लीजिए, किसी ना किसी पेपर में, इसमें नहीं तो किसी और पेपर में फंस ही जाएगा। तो एडम स्मिथ पहला ऑप्शन, बहुत ही फेमस।
बाकी ऊपर आप देख भी पाएंगे शिक्षक नियुक्ति 2.0 वैकेंसी वाला जो है इसका सेट करा रहे हैं, तो आप किसी प्रकार के भ्रम में ना रहें कि ऐसा तो नहीं कोई पुराना सेट करा रहे हैं। और साथ में सामाजिक विज्ञान भी लिखा हुआ है, तो ऐसा भी नहीं कि जीके जीएस कराए दे रहे हैं और सामाजिक विज्ञान बोल रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं है। लेटेस्ट जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग प्रश्न करा रहे हैं। तो एडम स्मिथ आपका जो है वो सही हो जाएगा। अगला आपका है, भारत में महिला जनसंख्या का 2011 के दशकीय जनगणना के अनुसार कुल भागीदारी क्या है? तो 48.46% ये आपका जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। पुरुषों का कितना है? तो 51.54%। सभी बैंकों को अपने कुल जमा का एक निश्चित भाग आरबीआई के पास सिक्योरिटी के रूप में रखना होता है, इसको क्या कहते हैं? तो इसको हम नगद आरक्षी अनुपात यानी सीआरआर के नाम से जो है वो जानते हैं। कैश रिजर्व रेशियो शायद इंग्लिश में फुल फॉर्म देखने को आपको मिलती है। वानिकी इनमें से किसका भाग है? तो वानिकी आपका प्राथमिक क्षेत्र का भाग है, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत में जीएसटी जो है आपका कब लागू किया गया था? भारत में जीएसटी जो है वो 2017 में जो है वो लागू किया गया था। और जीएसटी किस प्रकार का कर है? जीएसटी आपका अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत जो है वो आता है। जिस उद्योग में कुल निवेश की सीमा अधिकतम 5 करोड़ रुपए रखी गई है वो क्या कहलाता है? तो वो आपका सूक्ष्म उद्योग जो है वो कहलाता है। ये 2018 में जो है वो एमएसएमई एक्ट आया था, उसी में बात इसको रखा गया था। नाल्को का संबंध जो है वो किससे है? तो आपका एल्यूमिनियम उद्योग जो है इससे संबंधित है आपका नाल्को। फ्रांस के सहयोग से उड़ीसा के अंतर्गत आपका जो है इसका निर्माण किया गया था। अगला क्वेश्चन आपका है, भारत वर्तमान आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक निर्यात किस देश को जो है वो करता है? अमेरिका को सबसे ज्यादा निर्यात जो है वो भारत करता है। भारत कच्चे तेल के बाद सर्वाधिक निर्यात किस वस्तु का करता है? तो आपका कंप्यूटर और संबद्ध उत्पाद जो दे रखा है ये आपका जो है वो सही हो जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स। प्याज के उत्पादन में पहले स्थान पर कौन सा कंट्री आती है? तो चाइना भैया अधिकतर मोस्टली पहले नंबर पे आपको देखने को मिलती है। भारत में चावल के उत्पादन में दूसरा स्थान कौन से राज्य का है? तो यूपी का नंबर जो है वो आपका आता है चावल के उत्पादन में। पहले नंबर पर आपका किसका आता है? पश्चिम बंगाल का आता है। भारत में 2022-23 में चावल का कितना उत्पादन जो है वो हुआ? तो 130 मिलियन टन आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत का आम बजट इनमें से किस अनुच्छेद के अंतर्गत आपका आता है? तो 112 जो आप देख रहे हैं ऑप्शन बी वाला, ये जो है वो सही हो जाएगा। भारत की पहले पंचवर्षीय योजना का मॉडल जो है वो किसने तैयार किया था? ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपको देखने को मिलता है। तो हेरोल्ड डोमर मॉडल आप जो देख रहे हैं सी वाला ऑप्शन, ये जो है वो सही हो जाएगा। और दूसरा जो मॉडल था वो आपका पीसी महालनोबिस देखने को मिलता है। अगला देखते हैं आपका, संविधान सभा में प्रांतों के प्रतिनिधियों का निर्वाचन कैबिनेट मिशन के द्वारा प्रस्तुत योजना के अनुसार किस अनुपात में जो है वो था? तो ये आपका 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य आपका जो है वो सही हो जाएगा। अच्छा, जो ऊपर दो मॉडल बताया उसमें तीसरा चौथा भी याद करना चाहते हो तो तीसरा सुखमय चक्रवर्ती मॉडल था और चौथा जो है अशोक रुद्र मॉडल था, तो पंचवर्षीय योजना वाला क्वेश्चन ऊपर आया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत वर्णित अनिवार्य प्रावधान इनमें से जो है वो क्या है? तो आपका इनमें से एक से अधिक आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1993 उसी के द्वारा ये प्रावधान रखे गए हैं, जिसमें ग्राम सभाओं का गठन है या जिला ब्लॉक और ग्राम स्तर पर त्रिस्तरीय पंचायती राज संरचना का निर्माण है, पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 21 साल की होनी चाहिए, यही सारी चीज़ें इसमें आती हैं। तो एक से ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पर हो जाएंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता को स्वर्ग पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि उसे नरक से बचाने के लिए हुआ है, उसी से संबंधित पूछा गया है कि कौन सा यहाँ पर सही होगा। तो डेग हैमरशोल्ड आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। General agreement on trade and tariff इनमें से कौन सी संस्था से जुड़ा हुआ है? तो इनमें से कोई नहीं आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। ये विश्व व्यापार संगठन से जुड़ा हुआ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ है, जिसको हम डब्ल्यू टी ओ के नाम से जो है वो जानते हैं। सदस्यों की संख्या कितनी? एक सौ चौसठ। अगला आपका है बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन, इसकी स्थापना जो है वो हुई, कब हुई? तो 1972 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। अगला इनमें से कौन सा राज्य ब्रिटिश राज्य के तहत शामिल नहीं था? तो आपका मैसूर जो आप देख रहे हैं सी वाला ऑप्शन, ये जो है इसमें शामिल नहीं था। अगला इनमें से किस योजना के आधार पर भारतीय स्वतंत्रता विधेयक ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया था? तो आंसर यहाँ पर माउंटबेटन योजना जो है आप देख रहे हैं, ये आपका सही हो जाएगा। वेवेल योजना 1945 में और कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया था, वो सारे सन जरूर याद होने चाहिए। अगला इनमें से कौन से कथन संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है? तो ये प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम था, ये आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो संविधान जो है सर्वोच्च है, ये आपका हो जाएगा। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता संबंधी प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये ब्रिटेन के संविधान से जो है वो लिया गया है। मौलिक अधिकारों के संदर्भ में कौन सा कथन पूछा गया है? असत्य है, गलत पूछा गया है। तो यहाँ पर आप कहेंगे सी वाला जो लिखा हुआ है, अनुच्छेद 21 घा में 6 से 14 वर्ष तक की आयु के समस्त बच्चों को अनिवार्य निःशुल्क शिक्षा जो बात की गई है, ये आपका यहाँ पर गलत है, क्योंकि ये 21 का में आता है। किस में आता है? का में आता है।
अगला आपका है, यदि अपवादों को छोड़ दिया जाए तो भारतीय संविधान के अनुसार विधान परिषद के सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है आपकी? 40 जो है ये आपकी होती है। न्यूनतम संख्या के लेकर के बात जो है वो की गई है कि विधान परिषद के सदस्यों की न्यूनतम सदस्य संख्या 40 से कम नहीं हो सकती, जबकि विधान परिषद के सदस्यों की संख्या विधानसभा के सदस्यों की संख्या के एक तिहाई से अधिक भी नहीं हो सकती। कार्यकाल छः साल का, परंतु दो साल बाद एक तिहाई सदस्य जो है वो अवकाश इसमें भी ग्रहण करते हैं, जैसे राज्यसभा में होता है ना, सेम वैसे ही। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 123 के तहत जारी अध्यादेश संसद का सत्र आरंभ होने के बाद कितने समय तक प्रभावी रह सकता है? तो ये आपका छह सप्ताह तक प्रभावी रह सकता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतर्राज्यीय परिषदों का निर्माण स्रोत इनमें से क्या है? तो संवैधानिक आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा जो है वो की जाती है? तो किसके द्वारा की जाती है? इनमें से कोई नहीं, आपका यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि आपका राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होती है, ऑप्शन में तो दिया ही नहीं गया है, तो आपका आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति जो है वो यहाँ पर हो जाएगा। वोहरा समिति किसके अध्ययन के लिए जो है वो बनाई गई थी? तो वोहरा समिति आपका राजनेताओं और अपराधियों की साठगांठ, ये आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है, तो कितने समय तक? तो आप कहेंगे तीन माह तक, बी वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला आपका है, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की उनके कार्यकाल के बीच कौन हटा सकता है? तो कोई हटा सकता है? आप कहेंगे कोई नहीं, इनमें से तो कोई नहीं आपका। तो इनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होती है, पर कार्यकाल के बीच केवल उच्चतम न्यायालय के जो प्रतिवेदन होता है उस पर ही इस इनको हटाने को लेकर के राष्ट्रपति जो है वो हटा सकता है। ऑप्शन में कोई भी इस तरीके का नहीं दिया गया तो इनमें से कोई नहीं होगा। किस अधिनियम के द्वारा भारत में पहली बार महिलाओं को मतदान का अधिकार जो है वो मिला? तो आंसर की बात करते हैं, इसके अलावा क्वेश्चन बढ़िया है, इंपॉर्टेंट है। तो भारत शासन अधिनियम 1919 था, जिसके द्वारा भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला था। उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन? तो लॉयड जॉर्ज थे। 1935 वाले में क्या आया था? द्वैध शासन प्रणाली आपके देखने को मिली थी कि इस व्यवस्था का अंत कर दिया गया था और प्रांतों में मतलब अंत करके केंद्र में द्वैध शासन आ गया था। और 1861 वाले में गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश जारी करने की शक्ति मिली थी। ये सारी चीज़ें जो हम हैं आपको पहले पीआरटी के लिए पढ़ा चुके टॉपिक वाइज में, नहीं देखा वो इसीलिए अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, उनमें जरूर देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन अभी हम आगे आपसे भी पूछेंगे, परंतु उससे पहले लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। और पीआरटी में जो हमने टॉपिक वाइज पढ़ाया था उसमें ध्यान होगा एक सोशल साइंस वाला क्वेश्चन था जिसमें जितने भी अधिनियम थे सारे सीरियल से, वो अगर आपको याद होगा तो वो एक बार देख लीजिएगा, सारा बंटाधार जो दिमाग में आपके चला करता है कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, उसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो पंचायत चुनाव लड़ने हेतु न्यूनतम उम्र सीमा कितनी है? 18 या फिर 21 या 25? तो आंसर आपका पता है यहाँ पर आपको सभी को 21 वर्ष होनी चाहिए, बी वाला सही हो जाएगा। और अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, इसके अलावा वीडियो लाइक से सब्सक्राइब सभी लोग अवश्य करते रहिएगा। और ये आपका लिए प्रश्न है और आज हमने बहुत कम समय में आपको क्वेश्चन करा दिए, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कम, समय का ज़्यादा जो है वो ध्यान दिया। ये प्रश्न आपके लिए जिसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा। पुष्प उत्सव बथुकम्मा का आयोजन कहाँ हुआ? उत्तराखंड, तेलंगाना, गोवा, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।